जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। होप करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपने घर में दुरुस्त बैठे होंगे और पढ़ाई कर रहे होंगे मेहनत और लगन के साथ। आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ indian army में जो फार्मेसी की रिक्रूटमेंट निकली है sepoy pharma नाम से, उसी के बारे में डिटेल में हम जानेंगे। सबसे पहले मैं बता दूँ, यहाँ पर लास्ट डेट बताई जा रही है इकतीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस, अप्लाई करने की लास्ट डेट, ठीक है। indian army के अंदर निकली है pharmacist की वैकेंसी sepoy pharma नाम से जो जानी जाती है। जो इनकी रैली है, मतलब इनका जो एग्जामिनेशन सेक्शन स्टार्ट होगा सोलह सितंबर से लेके तीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट होगा। और मेन बात यहाँ पे ये है कि पंजाब, जम्मू कश्मीर और लद्दाख के स्टूडेंट्स ही इसको अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे डोमिसाइल भी मांगा गया है। जो आपका रैली होगा वो होगा new Amritsar military station N A M S Khasa cantonment Amritsar में। अब इस पोस्ट के बारे में बात कर लेते हैं डिटेल में। सबसे पहले तो एज रिक्वायरमेंट मैं यहाँ पे बता दूँ, एज ग्रुप मांगे यहाँ पे उन्नीस से लेके पच्चीस साल। मिनिमम फिजिकल क्वालिफिकेशन की मैं बात करूँ यहाँ पर स्टेट वाइज मैं बता दूँ, पंजाब, जम्मू कश्मीर और लद्दाख के हिसाब से पंजाब में हाइट मांगी है एक सौ सत्तर सेंटीमीटर अगर वो पंजाब का स्टूडेंट है, ठीक है। और वेट यहाँ पे बावन केजी से लेके छियासठ पॉइंट पाँच केजी मांगा है, depend upon the age group, उन्नीस से बीस और बीस प्लस वन से पच्चीस ईयर्स के। चेस्ट यहाँ पे सतहत्तर सेंटीमीटर प्लस फाइव एक्सपेंशन तीनों में सेम मांगा हुआ है। उसके बाद मैं बात कर लेता हूँ यहाँ पे जम्मू कश्मीर के स्टूडेंट्स जो हैं एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर उनकी हाइट मांगी है और वेट यहाँ पे सैंतालीस पॉइंट आठ केजी से लेके इकसठ पॉइंट एक केजी तक मांगा है। लद्दाख के बारे में बात कर लूँ तो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट मांगी है और मिनिमम वेट यहाँ पे चौवालीस पॉइंट चार केजी और मैक्सिमम वेट यहाँ पर एज के अकॉर्डिंग छप्पन पॉइंट सात केजी मांगा हुआ है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात कर लूँ तो दोनों ही लोग जिन्होंने डिप्लोमा किया हुआ है और जिन्होंने डिग्री भी किया हुआ है वो दोनों एलिजिबल हैं। डिप्लोमा वाले ten plus two plus diploma उनका होना चाहिए, पचपन परसेंट मिनिमम क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, मतलब पास आउट होने चाहिए वो किसी भी यूनिवर्सिटी से, और यूनिवर्सिटी हाँ अप्रूव्ड होनी चाहिए, इन्होंने भी मेंशन कर रखा है नीचे, अभी बताता हूँ मैं। और स्टेट फार्मेसी काउंसिल या फिर फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया से रजिस्टर्ड होना चाहिए उनका फार्मेसी लाइसेंस। फिर दूसरी तरफ देखें यहाँ पे बी फार्मा वालों के लिए मिनिमम फिफ्टी परसेंट क्वालिफाई मार्क्स मांगे हुए हैं और रजिस्टर्ड होना चाहिए स्टेट फार्मेसी काउंसिल या फिर फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया से। ये जो यहाँ पे मैं बताने वाला था, जो सर्टिफिकेट है इशू कराए गए एजुकेशन बोर्ड से, जो हैं C O B S E, A I C T E, C B S E, I C S E और एन आई ओ एस, इन्हीं से अप्रूव किए हुए सर्टिफिकेट कंसीडर किए जाएंगे। इनके अलावा कोई सर्टिफिकेट की मान्यता नहीं होगी। रिलैक्सेशन भी दिया जा रहा है यहाँ पे, रिलैक्सेशन आप डिटेल में पढ़ सकते हैं, जो कि सर्विसमैन का सन है, एक्स सर्विसमैन का सन है, वार विडोज़ है, विडोज़ ऑफ एक्स सर्विसमैन, इन सब के सन हैं, उनको हाइट, वेट और चेस्ट में रिलैक्सेशन दी जाएगी। फिर उसके बाद मैं बता दूं, रैली साइट पर स्टूडेंट को क्या क्या डॉक्यूमेंट और सर्टिफिकेट लेके आने हैं विद टू अटेस्टेड फोटोकॉपीज़, मतलब ओरिजिनल तो लाना ही लाना है और दो अटेस्टेड फोटोकॉपीज़ भी साथ में लानी है उसी डॉक्यूमेंट की। सबसे पहले तो एडमिट कार्ड, दूसरा फोटोग्राफ, तीसरा एजुकेशन सर्टिफिकेट, आपका डिप्लोमा डिग्री जो भी है आपका, plus tenth twelfth birth certificate जो कैलकुलेट हो जाता है, और आधार कार्ड पैन कार्ड आपका मैंडेटरी है। फिर इसके बाद domicile certificate, caste certificate, religion certificate, school character certificate और character certificate, unmarried certificate, relationship certificate, NCC certificate, affidavit और single bank account, PAN card या आधार कार्ड डिटेल्स। ये तेरह चीज़ें आपको ओरिजिनल भी लेके जानी है और फोटो कॉपी के साथ सेल्फ अटेस्टेड दो फोटो कॉपीज़ आपको साथ में लेके जानी है। स्पेशल इंस्ट्रक्शन यहाँ पे बता रखी है। एफिडेविट में ना आप लोगों का फुल पोस्टल एड्रेस मेंशन होना चाहिए, जैसे कि पोस्ट ऑफिस, पुलिस स्टेशन और पिन कोड पूरा होना चाहिए, बढ़िया एकदम। हर इंडिविजुअल स्टूडेंट या फिर कैंडिडेट को आधार कार्ड और पैन कार्ड मैंडेटरी है लेके जाना उधर। और एफिडेविट अपेंडिक्स डी और ई के अकॉर्डिंग अगर कैंडिडेट के पास इनमें से कोई एफिडेविट नहीं है तो भाई वो रैली में एंटर नहीं कर पाएगा, उसे अलाउ नहीं करनी जाएगा। और फ़ोन ले जाना तो बिल्कुल सख्त मना है। तो इस वीडियो में इतना ही काफ़ी था। नोटिफिकेशन में मैंने इतना ही बताना था आप सभी लोगों को। अगर आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो रिलीज़ किया गया है sepoy pharma vacancy के लिए, आप यहाँ पर जाकर इसको देख सकते हैं, ठीक है। पूरी डिटेल में आपको जानकारी मिल जाएगी। और indian army की ऑफिशियल वेबसाइट पर sepoy pharma नाम से आपको रजिस्ट्रेशन करने के बाद सारी डिटेल भी मिल जाएंगी। इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए यहाँ पर रेड कलर की लिंक दबा दें या फिर आपके सामने सब्सक्राइब बटन आ रहा होगा, आप सब्सक्राइब कीजिए, जिससे हमें मोटिवेशन मिले और ऐसी वीडियो लगातार आती रहे। Thank you very much for part of this video. मिलता हूँ आप सभी से नेक्स्ट इसी तरह की कोई नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। धन्यवाद।